VPN या Virtual Private Network ये क्या होता है, कैसे काम करता है? Virtual Private Network, वर्चुअल का मतलब होता है कि वो चीज जो सामने तो है लेकिन छुपी हुई है, एग्जिस्ट तो करती है लेकिन सबके सामने नहीं है। प्राइवेट मतलब केवल आपका, दूसरों का नहीं। नेटवर्क यानी कनेक्टिविटी। तो ऐसा नेटवर्क जो कि बाकी लोगों से छुपा हो, ऐसे नेटवर्क को जो आपके लिए काम करे, उसे हम Virtual Private Network कहते हैं। मैं आपको बता दूं कि VPN और प्रॉक्सी सर्वर दोनों साथ इनकी बात की जाती है। VPN और आपके प्रॉक्सी सर्वर में जो अंतर है वो मैं अभी आपको बताऊंगा, लेकिन नॉर्ड VPN, एक्सप्रेस VPN, ऐसे तमाम VPN अवेलेबल हैं। VPN का फुल फॉर्म है Virtual Private Network और ये आपके एज ए यूजर और इंटरनेट या नेटवर्क के बीच में एक सिक्योर कनेक्शन बनाता है। अब ये सिक्योर या फिर एक छुपा हुआ या दूसरों से बचाया हुआ कनेक्शन क्या होगा? ये ऐसा होता है कि जब आप अपना डेटा यहां भेज रहे हैं, यानी इंटरनेट से कुछ डाउनलोड कर रहे हैं, अपलोड कर रहे हैं, सर्च कर रहे हैं, तो आपका जो कंटेंट है प्लस आपका आईपी, यानी कि आईपी प्लस आपका डेटा, ये पूरे वेब पे, इंटरनेट पे नोन होता है। अब VPN क्या करता है, पहले तो ये आपका आईपी को छुपा देता है, एनोनिमस बना देता है आपको। दूसरा काम ये करता है कि आपके डेटा के लिए एक टनल बना देता है, यानी कि एक गुफा बना देता है, यानी आपके डेटा को ये इनक्रिप्ट कर देता है। जो डेटा, यानी मान लीजिए आप 1 2 3 भेज रहे हैं, ये हो सकता है इस डेटा को dollar at the rate underscore करके भेजे और फिर आगे जाके जहां पर इसको मिलना है वो डिक्रिप्ट कर दे। तो कोई भी आदमी, कोई भी इंसान, कोई भी लोग, चाहे वो गवर्नमेंट हो, चाहे वो आपके दुश्मन हो, वो आपके ट्रैफिक को किसी तरीके से पढ़ ना पाए, समझ ना पाए, चाहे आप कहीं दूर बैठ के काम कर रहे हो, ये काम VPN का है, कैसे वो छुपाता है। यहां आप एक टनल देख रहे हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि VPN दो तरीके से काम करता है, दो तरीके से आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। एक तो आईपी, आपका आईपी एड्रेस, जैसे 11.22.33.44, ये आपका आईपी है। जब ये VPN के थ्रू जाएगा तो यही आईपी आपका हो सकता है 22.33.44.55 हो जाए। पहले तो आईपी छुपा दिया, और ये जो डेटा आपका जा रहा है ये एक टनल के थ्रू जा रहा है। ये जो टनल आप देख रहे हैं इसके थ्रू जा रहा है, इसका मतलब इनक्रिप्ट होके जा रहा है। तो दो लेवल की सिक्योरिटी हो गई। तो इंटरनेट आपको यूज करना है, खास तौर पे जब आप पब्लिक वाईफाई यूज नेटवर्क कर रहे हो या पब्लिकली आप इंटरनेट का यूज करना चाह रहे हो कहीं भी किसी भी जगह पे, और आप चाहते हैं कि भाई हम हमारा कोई भी डेटा या आईपी अवेलेबल ना हो लोगों को या दिखाई ना दे, साथ में जो स्पीड की लिमिटेशन है उसको भी मैं पार पा पाऊं, उससे भी मैं निजात पा पाऊं, ये VPN का काम है।